Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे UP POLICE 18 FEBRUARY यानी कि आज जो आपका SHIFT - 1 का जो एग्जाम हुआ उसमें जो मैथ के क्वेश्चन जो आपसे पूछे उनका सॉल्यूशन आज हम देखेंगे। और इससे पहले मैंने कल आपको दोनों शिफ्टों के जो क्वेश्चंस के सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दी थी। जिन्होंने लास्ट जो एग्जाम होता है उसका एनालिसिस देख लिया होगा तो उम्मीद है उनका पेपर तो बहुत ही अच्छा गया होगा, ठीक है ना। पैटर्न आपका सेम ही बन रहा है। तो नाउ क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व कर रखे हैं, जैसे मैंने बोला क्वेश्चन थे ऑलरेडी सॉल्यूशन में आपको प्रोवाइड कराऊंगा, अपने ऑप्शन को मैच करते रहिएगा। ओके, किसका कौन सा ऑप्शन सही है। तो बोला गया था 4, 10 और 12 से कटने वाली एक पूर्ण वर्ग संख्या आपको बतानी थी चार ऑप्शनों में से, ठीक है ना। तो करेंगे क्या, देखो ये जो 4 है वो टू बाई टू का मल्टीपल है, तो ये नंबर जो है 900 इस नंबर से भी कट हो जाएगा। एंड 10 का जो फैक्टर होगा 2 एंड 5 होगा, तो ये नंबर 2 से भी कट होगा, 5 से भी होगा, ठीक है ना। तो बचा हुआ हमारा क्या रह गया 12, 12 से तो जो फैक्टर बनेंगे 4 और 3 बनेंगे, तो वो हम नंबर चेक करेंगे जो इनके कॉमन मल्टीपल से डिवाइड हो जाएगा, वही हमारा जो है ऑप्शन सही हो जाएगा। इस तरीके से जो 900 था वो इन तीनों नंबरों से कट हो रहा था, ठीक है ना। तो वो 900 वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 बोला है कि संख्या है, रेशियो दे रखा है 3 रेशियो 5, रेशियो को रिमूव करते हैं तो पहला नंबर थ्री एक्स दूसरा फाइव एक्स हो गया। बोला गया जैसे ही हम 6 इन दोनों नंबरों में से घटा देते हैं तो आपका जो रेशियो है नाइन अपॉन सेवनटीन हो जाता है। कल भी आपसे ऐसा ही क्वेश्चन पूछा गया था, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद आपको एक्स का वैल्यू 8 मिलेगा। आपसे क्वेश्चन में पूछी गई छोटी संख्या यानी कि थ्री एक्स, तो थ्री मल्टीप्लाई एट यानी कि ट्वेंटी फोर, जिस बच्चे ने भी ठीक किया होगा वो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत जल्दी से ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं और आपके हम अपने सॉल्यूशन को आपको प्रोवाइड कराएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड बोला गया है ए जो था बी का ट्वेंटी दो सौ पचास परसेंट यानी कि ढाई सौ परसेंट दे रखा है। A equals to two fifty of B, हमने परसेंट को हटाया, 100 से डिवाइड किया, 0 से 0 कैंसिल, 5 से 5, 5 जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन, यानी कि A equals to five upon two B आ गया। बी का हमने यहाँ देखो ये लिख दिया A equals to five upon two B, तो बी का डिवाइड इधर कर दिया, तो ए अपॉन बी जो हमारा आ गया फाइव बाई टू आ गया। तो क्वेश्चन में बोला गया था जो बी है ए प्लस बी का कितना परसेंट होगा, तो A plus B that means 5 और 2 कितना हो गया 7, बी, बी कितना पार्ट है हमारा 2, 2 ऊपर आ गया, परसेंट में बदलने के लिए 100 से मल्टीप्लाई, तो टू हंड्रेड अपॉन सेवन जो आपके जो चारों ऑप्शन थे वो आपके होल नंबर्स में गिवन थे, सॉरी उसमें ओके, तो होल में गिवन था twenty eight whole four by seven में आपको दे रखा था मिक्स फ्रैक्शन में। तो जी ये जो ऑप्शन है मिला लीजिएगा कौन का कौन सा ऑप्शन सही है। Next question number 4 and 5 and 6, तो देखिए तीनों आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। तो एक नंबर आपको गिवन था 323, आपसे बोला गया था ये दोनों संख्याएं कौन सी हैं जो उसमें जो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा। तो 323 यानी कि 323 के जो फैक्टर बनेंगे 19 और 17 मिलेंगे, दोनों नंबर आपके प्राइम नंबर है, that means अभाज्य संख्या है। वो नंबर जो सिर्फ खुद से ही कट होते हैं उनको हम अभाज्य संख्या बोलते हैं। जिसमें भी आपका अभाज्य संख्या वाला जो ऑप्शन था वो आपका सही है, मिला लीजिएगा अपने पेपर के अकॉर्डिंग। नाउ सेम ऐसा ही क्वेश्चन कल की SHIFT - 1 या 2 में पूछा गया, उम्मीद है आप लोगों ने देखा होगा।
बोडो मास से क्वेश्चन लगातार बन रहे हैं। थर्टी सिक्स किसका डिवाइड करेंगे, थ्री टाइम कट होगा, multiply one by four plus two upon five into one upon four, तो थ्री वन ज़ा थ्री अपन फोर हो गया, और ये आपका टू वन ज़ा टू और टू और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। इसको सिंप्लीफाई करने के बाद आपको thirty four upon forty, that means seventeen upon twenty वाला जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट डेसिमल से कल भी पूछा गया है और आज भी आपसे शिफ्ट वन में पूछा गया है क्वेश्चन। तो क्वेश्चन है five point zero six one three point nine eight plus ये जो नंबर दे रखे हैं इन सबको ऐड करने के बाद आपको मिलेगा nineteen point six four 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 वाला जो है ऑप्शन आपका एकदम सही हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं बाकी आगे और क्वेश्चंस की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमने ये लिया है, क्वेश्चन कुछ इस तरीके से, किसी वस्तु को 25% लाभ पर बेचा जाता है, यानी कि पहले अगर 100 की रही होगी 125 की हो गई होगी अब, ठीक है ना। फिर बोला गया इसको 20% कम पे बेचते हैं, दैट मीन्स अब 80 में सेल कर रहा है। फिर 80 के बाद उसने क्या किया, 30% एक्स्ट्रा में जब बेचा उसको तो उसका जो डिफरेंस आया वो बारह पॉइंट साठ का आया। दैट मीन्स अगर एट्टी बीस परसेंट कम में बिक रहा अठारह अस्सी हो गया, अस्सी पे तीस परसेंट यानी कि एक सौ चार, एक सौ चार में फिर उसने उसको सेल किया। सेल करने पर उसे कितना मिल रहा था, twelve point two five. That means पहले वन ट्वेंटी फाइव अब वन हंड्रेड फोर, दोनों का डिफरेंस ट्वेंटी वन किसके इक्वल दे रखा है, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स जीरो के। यहाँ से वन का वैल्यू आ गया, ट्वेंटी वन से डिवाइड करोगे तो जीरो पॉइंट सिक्स। आपसे पूछा क्रय मूल्य क्या रहा होगा, हंड्रेड परसेंट रहती है वैल्यू, तो हंड्रेड का पॉइंट सिक्स में जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो यू will get sixty रुपये। जो भी ऑप्शन सिक्सटी वाला है वो आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट अभिषेक विमल और यहाँ पे चिन्ह चिन्मय के अकॉर्डिंग एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो क्वेश्चन में दे रखा था विमल का जो तीन गुना यहाँ पे अभिषेक है और यहाँ पे चिन्मय करके जो भी लड़का है वो विमल का दो बटे तीन है। तो रेशियो हमने दो बटे तीन में डाले, फिर आपने रेशियो को इक्वल कर लिया, तो ये हो गया सिक्स, ये हो गया टू और ये हो गया थ्री। इन तीनों को कितना मिल, मिल रहा है, पचपन सौ रुपये। तो ग्यारह की जो वैल्यू है रेशियो से ग्यारह का वैल्यू पचपन सौ है, तो एक का आ गया फाइव हंड्रेड। आपसे चिन्मय का पूछा गया था सी वाले का, तो थ्री मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि इसका जो पार्ट है वो तीन पार्ट यहाँ से बन रहा है। ओके, तो वन का फाइव हंड्रेड है तो तीन का कितना बनेगा आपका पंद्रह सौ। पंद्रह सौ वाला जो ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट, अब आयताकार, तो इसमें ज़्यादा लिटरली टफ क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं, सही पेपर है आपका। ओके, तो नाउ नाइन में क्या है, इसमें एरिया दे रखा है एक रेक्टेंगल का, आयत के ऊपर क्वेश्चन है, एरिया दे रखा है सिक्स हंड्रेड। इस क्वेश्चन में थोड़ी सी टिपिकल वाली बात यह है, इसमें ये मेंशन नहीं किया गया था जो रेशियो वो लेंथ और ब्रेथ का क्या है, लेंथ हम टू लें कि ब्रेथ हम थ्री लें, ऐसा कुछ बोला नहीं गया है, तो आपको थोड़ा सा वहाँ पे माइंड यूज करना था। तो देखिए किस तरीके से होगा क्वेश्चन। साइडों का रेशियो टू रेशियो थ्री था, साइड हटा लिए टू एक्स और three x. Area of rectangle दे रखा छह सौ रुपये, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, छह सौ के इक्वल हो गया। टू थ्री जा six x x x square, six से इसको डिवाइड करेंगे तो एक्स इसका रिजल्ट हंड्रेड आएगा, एक्स का वैल्यू आ गया टेन। आपसे पूछी गई वहाँ पे चौड़ाई ब्रेथ आपसे पूछी गई है, तो इसमें जो रेशियो वो गिवन नहीं है कि ब्रेथ और लेंथ का या लेंथ और ब्रेथ का है, तो आपको क्या करना है, दोनों का मल्टीप्लाई कर लेना है। तो टू का मल्टीप्लाई टेन से करेंगे ट्वेंटी आएगा, थ्री से करेंगे तो आपका थर्टी आएगा, बट जो ऑप्शन में है वो आपका ट्वेंटी वहाँ पे मैच कर रहा है, तो ट्वेंटी वाला जो ऑप्शन है वो आपका एकदम सही हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं, बाकी एक दो क्वेश्चन और है उनकी तरफ।
डिस्टेंस टाइम स्पीड से सिंपल क्वेश्चन बना शिफ्ट वन में कल भी मिला था, टू में और आज भी फर्स्ट में मिला है। तो डिस्टेंस आपकी 900 मीटर दे रखे, टाइम दे रखा था दो मिनट थर्टी सेकंड, हमने इसको सेकंड में कन्वर्ट कर लिया, 150 सेकंड हो गई। स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस कितना 900, टाइम कितना आ गया 150 सेकंड, तो 150 से डिवाइड करेंगे तो 6 मीटर पर सेकंड यहाँ से निकल के आएगा। आपसे जो स्पीड पूछी गई है वो पूछी गई है किलोमीटर पर आवर में, तो मल्टीप्लाई करेंगे एटीन अपॉन फाइव से, तो ये हो जाएगा 108 यानी कि एक सौ आठ अपॉन फाइव, फाइव से डिवाइड करने के बाद आपको मिलेगा twenty one point six kilometre per hour. जो भी ऑप्शन ए बी सी जो आपका सही है वो वाला आपका मैच कर लीजिए। नेक्स्ट 11 टाइम एंड वर्क का ये भी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया। देखिए थोड़ी सी यहाँ पे कैलकुलेशन करने में गड़बड़ सी हो गई थी, उम्मीद है आप समझ लेंगे, यहाँ पे कोशिश करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 11, मोहन एक काम को छः दिनों में करता है, श्याम आठ में करता है। और यहाँ पे क्या होता है, मोहन, सोहन और रमेश एक और आ जाता है, इसी काम को वो तीन दिनों में फिनिश कर देते हैं। तो एलसीएम लेने का टोटल काम कितना होना चौबीस, तो मोहन की जो एक दिन की काम करने की क्षमता चार हो गई, आठ तीन चौबीस, इसका तीन हो गया, थ्री अट्ठे चौबीस, इस, इस एट जो निकला है वो तीनों का निकला है, लेकिन मोहन श्याम कितना बना रहा है सात, यहाँ से माइनस हो जाएगा, तो ओनली रमेश की जो वैल्यू बनेगी वो बनेगी वन। तो रेशियो किस तरीके से दिया जाएगा, ये हो गया किसका, मोहन का, मोहन का तीन हो गया, श्याम का सॉरी मोहन का चार हो गया, श्याम का तीन हो गया, बचा रमेश, रमेश की वैल्यू एक आ गई, क्योंकि ये जो आठ वैल्यू थी वो इसमें तीनों इंक्लूड थे, ऊपर के दो सेवन बना रहे हैं तो रमेश का वन हो गया, तो यहाँ से वन ले लिया। अब बोला गया काम करने के लिए आठ सौ रुपये मिलते हैं, यानी कि तीनों का जो रेशियो है, यानी कि इलेवन आठ का जो वैल्यू है टोटल रेशियो निकालने के बाद एट की जो वैल्यू आठ हंड्रेड है, एक का वैल्यू आ गया हंड्रेड। आपसे पूछा गया श्याम का, श्याम सो हाँ श्याम को, श्याम को कितने मिलेंगे, तो श्याम की एफिशिएंसी कितनी बढ़ रही है थ्री, तो थ्री इंटू हंड्रेड यानी कि थ्री हंड्रेड आपका जो है ऑप्शन सही हो जाएगा, उसको करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे थ्री हंड्रेड आएगा श्याम वाला, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। समानता श्रेणी का लगातार तीनों पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है, कल के दोनों शिफ्टों में, आज के फर्स्ट पेपर में भी। तो क्वेश्चन में सीरीज दे रखी थी फिफ्टीन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव और वन थर्टी फाइव के बीच में कितने टर्म आपके हैं, नंबर ऑफ टर्म बताने कितने हैं। तो पहला हो गया ए हो गया फर्स्ट टर्म डी, दोनों का डिफरेंस कितने का डिफरेंस चल रहा है फाइव का। फॉर्मूला होता है आपका L equals to A plus N minus one into D. Last term कितना है one thirty five, first term fifteen plus N minus one D कितनी है फाइव। सॉल्व करने के बाद आपको यहाँ से एन मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव। ऑप्शन में ट्वेंटी फाइव भी है, कहीं आपने ट्वेंटी फाइव लगा दिया होगा तो गलत हो गया होगा। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन में बोला गया था इनके बीच में कितने नंबर आएंगे, दैट मीन्स आपको ये लास्ट वाला टर्म इंक्लूड नहीं करना है और ये फर्स्ट वाला नहीं करना है, सिर्फ इनके बीच की बात हो रही है, इनके बीच में कितने नंबर लाई करेंगे। टोटल तो ट्वेंटी फाइव है, तो पदों की संख्या होगी ट्वेंटी फाइव माइनस एक, इसको एक इसको दो माइनस कर देंगे यानी कि ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री वाला जो भी आपका ऑप्शन है वो आपका एकदम सही हो जाएगा। तो शिफ्ट वन का ये आपका सॉल्यूशन था। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.